लें जनाब, इस छोटे से लेक्चर के अंदर ना आपको मैंने इंस्टॉलेशन करके दिखानी है FastApi की, तो परेशान नहीं होना, अभी आपके सामने इंस्टॉलेशन करते हैं। सो, जब भी मैं कोई काम करता हूँ इंस्टॉलेशन का, तो मैं विंडो के ऊपर इसको गिट बैश के थ्रू इंस्टॉल करूँगा। ये मैंने गिट बैश अपना ओपन कर लिया, इसको मैं जूम इन करता हूँ तो गिट बैश के अंदर मेरा conda एनवायरनमेंट चल रहा है। आप यहाँ से मिनी conda भी चला सकते हैं, अगर आपके पास गिट बैश इंस्टॉल नहीं है तो आपके पास मिनी conda इस तरीके से चल जाएगा। मेरे पास गिट बैश है क्योंकि मैंने गिट को इंस्टॉल किया हुआ है, so nothing doesn't, it doesn't matter, आप वी एस कोड के अंदर टर्मिनल में भी चला सकते हैं। तो मैं गिट बैश को प्रेफर करता हूँ। यहाँ पे मैं conda create minus n fast A P I underscore E N V इसका एनवायरनमेंट बनाता हूँ, माइनस वाई भी साथ लिख देता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली एक एनवायरनमेंट बनेगा। और इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ ताकि आपको समझ लगे ये एनवायरनमेंट बना रहा है। अभी एनवायरनमेंट बना के मेरे पास एक, अ, conda का वर्चुअल एनवायरनमेंट आ जाएगा जिसके अंदर मैं इंस्टॉलेशन करूँगा। Now the environment is there. मैं यहाँ पे लिखूँगा conda activate fast A P I underscore E N V. ये मैंने यहाँ पे इस तरीके से एनवायरनमेंट को एक्टिवेट कर लिया। अब इस एनवायरनमेंट के अंदर मैं इंस्टॉलेशन करूँगा conda install python is equal to three point eleven. मेरी आदत है मैं जानबूझ के जो बहुत रिसेंट वर्जन होता है ना उससे एक कदम पीछे वाला लेता हूँ जो स्टेबल होता है, क्योंकि नया वर्जन जो होता है उसमें कुछ ना कुछ बग्स फिर भी रह जाती हैं। इन्होंने बोला है कि तीन इशारिया आठ से ऊपर कोई भी इंस्टॉल कर लें, जैसे आप डॉक्यूमेंटेशन में देख सकते हैं। अगर आप इंस्टॉलेशन पे जाएँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, सो you can see कि थ्री पॉइंट एट से ऊपर वाला python कोई भी ले लो, वो कहते हैं, ठीक है। और हमारे पास FastApi stands on the shoulders of giants, दो हमारे पास हैं स्टारलेट एंड पाइडेंटिक, ठीक है। तो डेटा पार्ट के लिए पाइडेंटिक पे ये स्ट-, करती है स्टैंडर्ड्स, अ, वेब पार्ट के लिए स्टारलेट के ऊपर। तो मैंने python को इंस्टॉल कर लिया है, अ, विद this command, ये मैंने python के लिए लिखी थी। अब मैं यहाँ पे पिप इंस्टॉल FastApi लिखता हूँ और ये मेरे पास पिप के थ्रू इंस्टॉल हो जाएगी FastApi। आप इसे conda के थ्रू भी कर सकते हैं, but I like to install in different ways. मैंने ये वाली कमांड रन की, pip install FastApi, and it, it actually it will install FastApi inside my PC. मैं जूम इन इस वजह से कर रहा हूँ ताकि जो लोग मोबाइल पे सुन रहे होते हैं उनको भी नज़र आए। बहरहाल भाजी मोबाइल ते ना ही सुनो तो बेहतर है। यहाँ तक समझ आ गया जी आपको? ओके, तो मेरे पास FastApi इंस्टॉल होगी। मैं यहाँ पे conda लिस्ट करता हूँ, जिससे क्या होगा सारे के सारे जितने भी मेरे पास सॉफ्टवेयर हैं वो सारे के सारे यहाँ पे इस तरीके से आ जाएंगे। मैं दोबारा से conda लिस्ट करता हूँ तो आप देखेंगे कि ये मेरे पास है जी FastApi है, ठीक है। मेरे पास पाइडेंटिक कोर है जो डेटाबेस को डील करेगी इनसाइड python. पाइडेंटिक एक लाइब्रेरी है जो डेटाबेसेस को डील करती है, और स्टारलेट ऐसी है जो वेब ऐप को डील करेगी। एंड ये दो डिपेंडेंसीज यानी कि जायंट जो हैं हमारे पास स्टारलेट एंड पाइडेंटिक, इन दोनों के ऊपर FastApi आपकी काम कर रही है। अगर मैं इन दोनों को ओपन करूं तो इन दोनों को मिला के ये ऐप FastApi की जो लाइब्रेरी है ये बनाई गई है, स्टारलेट and Pydantic. इसको स्टारलेटे भी बोल देते हैं अक्सर औकात। ये A S G I framework है, वो क्या होता है इसके बारे में हम आने वाले दिनों में बात करेंगे। आप सिंपली किसी भी A S G I framework के बेस के ऊपर अपनी वेबसाइट का, अ, जो भी है, अ, फंक्शन वो बना सकते हैं। बेसिकली इसको asynchronous server gateway interface बोला जाता है। ए सिंक्रोनस क्या होता है कि जो सिंक्रोनस से थोड़ा सा हट के हो, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे जब जैंगो को पढ़ेंगे। पाइडेंटिक हमारी दो दूसरी मेजर लाइब्रेरी है। सो जैसे मैंने पिप इंस्टॉल FastAPI किया, ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होगी। And you will also need an A S G I server for the production such as Uvicorn या हाइपरकॉर्न, ठीक है। तो आपको ये दोनों भी इंस्टॉल करने पड़ेंगे अगर आपको सर्वर को रन करना है। सो मैं सिंपली क्या करता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करते के साथ ही यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, if I can do that. हो जा भाई। अच्छा, इसकी कमांड ही डिफरेंट है। Okay, command not found, I can do it again, control insert I guess, क्या था, शिफ्ट इंसर्ट है, शिफ्ट इंसर्ट, पेस्ट नहीं हो रही, राइट क्लिक करके पेस्ट कर देते हैं। आई सी, मेरे पास दोबारा से उसको मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी शिफ्ट इंसर्ट, ओ प्रवा, यहाँ पे ये हमने अब यूवीकॉर्न जो है स्टैंडर्ड या हाइपरकॉर्न आप इसे इंस्टॉल करेंगे तो ये बेसिकली क्या है, ये आपको A S G I server के फंक्शंस के लिए यूज़ होगी। ए सिंक्रोनस जो हमने पहले कमांड पढ़ी थी वही सेम, मुझे एब्रीवेशन ज़्यादातर याद नहीं रहती। एग्जाम्पल के लिए आप क्या करेंगे, एक फोल्डर के अंदर ये वाली एक बेसिक ऐप बनाएंगे and then you will run by using this command, ठीक है, मेन, और इसको आप इस तरीके से रन करेंगे और वो इस तरीके से 8000 पोर्ट के ऊपर रन हो जाएगी। सो सिंपल इज़ that कि हम इसी चीज़ को एक सिंपल सी FastAPI की बेस पे एक ऐप बना के उसको रन करने वाले हैं। यहाँ पे ये सारी चीज़ें इंस्टॉल हो गई हैं। अब अगला काम क्या है, मैं यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर के अंदर आता हूँ, यहाँ पे नया फोल्डर क्रिएट करता हूँ कंट्रोल शिफ्ट एन करके, यहाँ पे लिखता हूँ fast underscore A P I underscore tutorials underscore codanics, ठीक है, क्योंकि मैंने इसको फिर GitHub रेपो पे भी आपके सामने पेश करना है। सो, ये मैंने यहाँ पे FastApi tutorial codanics के अंदर एक फोल्डर बना लिया। और ये मेरा हाईलाइटर क्यों नहीं चल रहा, cursor highlighter, let me see, ये होता नहीं है ऐसे। मैं अपना कर्सर हाईलाइटर चला लूँ, just give me one second. Yes, now it's working. Okay, Flask tutorial, uh, FastApi tutorials. Okay, तो मैं अब क्या करूँगा, यहाँ पे इसको मैं जूम इन करता हूँ सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि मैं क्या कर रहा हूँ। मैं कंट्रोल एल दबाता हूँ तो ये क्लियर हो जाता है। I will go to my documents. Documents के अंदर है जी FastAPI का फोल्डर, और यहाँ पे जाके मैं कोड लिखता हूँ, यानी कि विजुअल स्टूडियो कोड को रन करो, और जब मैं डॉट लिखता हूँ इसका मतलब है इस फोल्डर के अंदर। अब मैं इस फोल्डर के अंदर विजुअल स्टूडियो कोड को रन कर रहा हूँ बाय यूजिंग माई टर्मिनल, ठीक है। When I run this you will see कि मेरे पास विजुअल स्टूडियो कोड कुछ इस तरीके से ओपन हो गया है और इसके अंदर वही फोल्डर है जो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। अब इस फोल्डर के अंदर सबसे पहले तो मैं read me dot M E, read me dot M D बनाऊंगा, which is my FastApi tutorials for Codanics. इस एक फाइल के अंदर फ्रॉम codanics, ये रीडमी है जो GitHub के ऊपर आपको नज़र आएगी। मैं इसको बाद में, अ, पुश भी कर दूंगा, बट फॉर नाउ मैं यहाँ पे ज़ीरो वन बेसिक ऐप बनाता हूँ, बेसिक ऐप FastAPI का यूज़ करके। इसके अंदर मैं मेन डॉट पाई की एक फ़ाइल बनाता हूँ और मेन डॉट पाई के अंदर मैं यहाँ पे जाके ये पूरे का पूरा कोड कॉपी करता हूँ। I am not talking about के कोड के अंदर क्या लिखा है इस वक्त, मैं इसको पेस्ट करता हूँ। सो बेसिकली इसने क्या किया है, इसने यूनिको, अ, यूनियन को यहाँ पे टाइपिंग से इंपोर्ट किया, FastAPI को इंपोर्ट किया। यहाँ पे जैसे हम Flask को इंस्टेंटेनियस करते थे, इंस-, मुझे लफ्ज़ नहीं याद आ रहा, मतलब चलाते थे, स्टार्ट करते थे, ये मैं कह देता हूँ urdu में। ये हमारे पास एक डेकोरेटर है जो हमें बताता है कि ऐप को कहाँ पे चलाना है और हमारी ऐप का नाम क्या है। ऑब्वियसली हमने यहाँ पे लिखा हुआ है रिटर्न करो हेलो वर्ल्ड, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास इसकी ऐप की जितनी भी आइटम्स है उसको हम एक और डेकोरेटर के साथ, साथ चला सकते हैं। And then we have this thing here. मैं इसके बारे में डिटेल में अभी डिस्कस नहीं करूँगा, जब हम अपनी ऐप बनाएंगे तब इस पे बात करेंगे। अभी सिर्फ आपको सर्वर को रन करने का तरीका बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको समझ आ गई। मीन वाइल मेरे पास गिट बैश ओपन है and I am inside zero one basic app. जब मैं एल एस दबाता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास मेन डॉट पाई की फाइल चल रही है। So instead of using the terminal down there, जैसे मैंने यहाँ पे ओपन किया है, now I have to conda activate FastApi A P I E N V, oh sorry spelling mistake. यहाँ पे जिस तरीके से मैं गिट बैश को वहाँ पे चला रहा हूँ, मैं यहाँ पे भी चला सकता हूँ। So it's totally up to you. मैं इसको यहाँ से बंद कर देता हूँ, यहीं पे चला लेते हैं, इसको जूम इन करते हैं। वी एस कोड की खसूसियत यही है कि यहाँ पे आप सब कुछ रन कर सकते हैं। C D zero one, C D not C, मेरे स्पेलिंग्स को क्या हो गया, खैर। तो अब उन्होंने बोला है कि जनाब सर्वर को रन करना है, then you have to run this command, ठीक है। तो यहाँ पे you we icon main colon app and reload. Let's copy this, let's paste that here, और ये हमारे पास इस तरीके से इसको रन करते हैं। जैसे हमने रन किया है, आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक लिंक आ गया है कि एटी एट, एट थाउजेंड पोर्ट के ऊपर आपका यूवी कॉर्न जो है ये रन कर रहा है फ्रंट एंड को, ठीक है। और जैसा कि आपको पता है कि हमें ये सर्वर रन करने के लिए ये ऐप इंस्टॉल की थी, सॉरी लाइब्रेरी इंस्टॉल की थी विच इज़ यूवी कॉर्न, ठीक है, यूवीआई कॉर्न। और यूवीआई कॉर्न क्या है, यहाँ पे अगर इसको ओपन करें वी कैन अंडरस्टैंड कि यूवीआई कॉर्न बेसिकली आपको A S G I server provide करता है जिसके थ्रू आप ऐप को लोकली रन कर सकते हैं, ठीक है। और ये वेब सर्वर है फॉर python, यानी कि A S G I web server implementation for Python है। ये रिसेंटली इसको अपडेट किया गया है and you can install in these two ways. मैंने स्टैंडर्ड वाला इंस्टॉल किया है जस्ट टू शो यू कि सर्वर क्या होता है इस पर रन करने के लिए। सर्वर ये है कि ये जो मैंने ऐप बनाई है, कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो ये ऐप मेरे पास फ्रंट एंड पे चल रही है, ठीक है। जैसे हमने Flask की बनाई थी, now my app is running on front end and simply it's too fast, ठीक है। सो इस तरीके से आप कोई भी ऐप को रन कर सकते हैं, चला सकते हैं, ठीक है। सिंपल, यहाँ पे सर्वर चल रहा है, मैं जब तक कंट्रोल सी नहीं करूँगा ये सर्वर चलता रहेगा, ठीक है। अब अगर मैं दोबारा से उसी लिंक पे क्लिक करूँ, you will see control click मैं करता हूँ तो कुछ भी नहीं चल रहा, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे उस दोबारा कोड को मैं रन करता हूँ, uvicorn main colon app minus minus reload, और इसको रन करता हूँ, यू विल सी कि यहाँ पे सर्वर साहब फ़ौरन से रीलोड हो रहे हैं क्योंकि मैंने रीलोड का ऑप्शन वहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। अब अगर मैं इसी के अंदर हेलो वर्ल्ड के अंदर यहाँ पे मैं लिखता हूँ hello codanics world, control S करता हूँ तो आप देखें यहाँ पे फ़ौरन से, फ़ौरन से अपडेट हुआ। इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे codanics dot, uh, underscore word, uh, colon word आ गया। अब देखिएगा यहाँ पे मैं स्पेस भी डालता हूँ, कंट्रोल एस करता हूँ, नीचे चेंजेस हो रही हैं। अब गौर कीजिएगा तो ये क्या कर रहा है, बेसिकली रियल टाइम चेंजेस लेके आ रहा है। यहाँ पे codanics लिखा मैंने, यहाँ पे यूट्यूब लिखता हूँ, कंट्रोल एस दबाऊंगा, यू विल सी कि यहाँ पे फ़ौरन से शटिंग डाउन हो रही है ऐप और दोबारा से रीलोड हो रही है। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि हमने कमांड के अंदर यहाँ पे रीलोड की ऑप्शन दी हुई है, ठीक है। So this is how it works और इस तरीके से आप अपनी ऐप को रन कर सकते हैं। और ये बेसिक तरीका कार है कि आप किस तरीके से FastAPI को यूज़ करके अपनी एक ऐप को रन कर सकते हैं, सर्वर कैसा होता है, इंस्टॉलेशन कैसे होती है, एंड एक बेसिक ऐप हेलो वर्ल्ड की किस तरीके से बनाई जाती है और आप किस तरीके से उसको रन कर सकते हैं by using only the back end option. हमने, हमने अभी फ्रंट एंड यूज़ नहीं किया, अभी सिर्फ बैक एंड को यूज़ कर रहे हैं जस्ट टू शो यू कि ये किस तरीके से काम करता है। यहाँ तक समझ आ गई आपको? होपफुली ये समझ आ गई होगी, समझ तो गई हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब सब यार क्या होता है सब्सक्राइब, ये तो बनता है आपका, नहीं बनता तो आपकी अपनी मर्जी है। ये ट्यूटोरियल्स बनाने के लिए अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ती है एंड, uh, Although it's free of cost for everybody, लेकिन ज़ाहिर बात है पीछे जितनी मेहनत होती है चीज़ों को आसान करके आपको समझाने के लिए, वो शायद ही कहीं और मिले। सो, आपसे ये दरख्वास्त है मेरी कि प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें। अगर सब्सक्राइबर्स आप ऑलरेडी हैं तो दोबारा ना कर दो, अनसब्सक्राइब हो जाता है, लाइक शेयर ज़रूर कर दें। ठीक हो गया।